आईए देखते हैं अपना question number 11, क्या करना है आपको इसमें, डिया हुआ है 3 bracket में x-2 over 5 और यहाँ पर क्या आ जाएगा, 5 bracket में 2-x over 3, ठीक है, इसको इससे multiply कर लीजिए और इसको इससे multiply कर लीजिए, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, 9 और x-2, इसको इससे multiply करोगे, तो 25, 2-x, ठीक है, अब ज़रा दिमांग लगाईए, अच्छा, ठीक है, तो multiply करके कर लोगे, वैसे minus 1 आप common भी ले सकते हो, बट वो थोड़ा साथ, शायद complicated हो जाए आपके लिए, तो इसको simply multiply कीजिए, 9x और इसको अंदर multiply करोगे, तो minus 80, इसको इसको इससे multiply करोगे, तो 50, और इसको इससे multiply करोगे, तो minus 25, 25 को इदर लेकर आएगे, ठीक है, चुग यह minus में इदर जाकर plus हो जाएगा, तो 9x प्लस 25x, यह minus में है, उदर जाकर क्या हो जाएगा, plus, तो 50 plus 18, solve कीजिए कितना आ रहा है, 34, और यहां पर कितना आ जाएगा, 68, यह 34 multiply हो रहा है, उदर जाकर क्या हो जाएगा, divide, x is less than, equals to 2, और यहां पर, for all, x belongs to r, x की value कहां से belong कर रही है, है, real number से belong कर रही है, अब इसका solution set जरा देखिए, solution set is, solution set क्या होगा, x की value क्या कह रहे है, 2 से छोटी है, ठीक है, तो 2 है, या उससे छोटी है, यह होगा, इसका solution set, ठीक है, तो यहां पर slate inequality है, तो closed interval आएगा, please note it down, आएगा, please note it down,